Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे चैप्टर वन समुच्चय class eleventh maths NCERT books की एक्सरसाइज 1.3 क्वेश्चन नंबर थ्री हम आगे सॉल्व करेंगे क्योंकि क्वेश्चन नंबर वन और टू हम सॉल्व कर चुके हैं पिछले वीडियो में। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उनका लिंक दे रखा है, या आप चैनल की प्लेलिस्ट में भी जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। और मैंने आपसे लास्ट वीडियो में कहा था कि अगर आपको इन सारे ही क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए, तो आप मुझे बताइएगा, मैं उसको अवेलेबल करवा दूंगी। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर तीन हमें दे रखा है, मान लीजिए कि ए एक समुच्चय है जिसमें आपको एक दो इस तरह से अवयव दे रखा है, फिर एक और इन्होंने मंझला कोष्टक लगाकर उसके अंदर अवयव तीन चार लिखे हैं, फिर पाँच लिखा है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है और क्यों? तो जो सही नहीं है उनके लिए हमें कारण देना है कि ये क्यों नहीं सही है, और अगर कोई सही है कथन तो उसको हमें बस इतना बताना है कि ये सही है, उसमें हमें कारण नहीं बताना है क्योंकि वो सही है पहले से। तो यहाँ पर ये समुच्चय है आपका, इसमें आप देख रहे होंगे कि जब ये पूरा कोष्टक लगा होता है उसके अंदर जो भी चीज़ लिखी होती है हम उसको अवयव मानते हैं, अगर वो कॉमा लगा लगा कर लिखे गए हैं। तो यहाँ पर एक लिखा हुआ ये भी एक अवयव है, दो लिखा हुआ ये एक अवयव है, फिर कॉमा लगाकर ये लिखा हुआ है। तो आप इसको समुच्चय मत समझ लीजिएगा। मैंने इंट्रो वाली वीडियो में खास इसी एग्जाम्पल को लेकर आपको बहुत एक्सप्लेन में बताया था कि यहाँ पर ये एक अवयव है क्योंकि ये इस पूरे कोष्टक के अंदर कॉमा लगा लगा कर लिखे गए हैं, तो ये कॉमा लगाकर इनके साथ लिखा गया है, ये एक अवयव है पूरा का पूरा, ये एक समुच्चय नहीं है। फिर एक अवयव आपको ये दे रखा है। तो जो अवयव होते हैं वो संबंधित होते हैं, मीन्स उनको हम लोग एप्सिलॉन साइन से दिखाते हैं, मीन्स ये वाला प्रतीक दिखाते हैं। और जो समुच्चय होते हैं, मीन्स जाहिर सी बात है कि उसमें इस तरह से कोष्टक लगा होगा तभी तो वो समुच्चय होगा, और समुच्चय ही दूसरे समुच्चय का उप समुच्चय बन सकता है। तो जब यहाँ पर कोई भी अवयव है, मान लिया एक है, तो वो उप समुच्चय कहलाएगा। यहाँ पर दूसरा अवयव, यहाँ दूसरा कोई समुच्चय एक दो तीन कुछ भी हो सकता है, तो ये इसका उप समुच्चय कहलाता है। और अगर हम इसको ऐसे लिख दें कि ये एक उप समुच्चय है इसका, तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अपने आप में समुच्चय है ही नहीं। खाली अगर ये इस तरह से लिखा हुआ है तो ये कॉमा लगा लगा कर अवयव लिखे जाते हैं अंदर, तो ये अवयव था। अवयव कभी किसी का उपसमुच्चय नहीं कहलाता। क्यों? क्योंकि ये संबंधित होता है इससे। बस बता रहे हैं कि ये इसका एक सदस्य है या इसका एक अवयव है। तो अवयव के लिए हम ये वाला चिन्ह लगाते हैं और कोई समुच्चय है तो उसके लिए हम ये वाला चिन्ह लगाते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने दे रखा है थ्री कॉमा फोर और यहाँ पर कोष्टक लगा रखा है तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक समुच्चय ना होकर ये एक अवयव है इस पूरे समुच्चय के अंदर। तो यहाँ पर इन्होंने लगाया है निशान कि ये उप समुच्चय है ए का तो ये कथन आपका सही नहीं है। इसके लिए हमने लिखा है यह कथन सही नहीं है चूंकि, क्योंकि कारण भी बताना था अगर सही नहीं है तो। तो हमने बताया है क्योंकि ये जो लिखा हुआ है तीन कॉमा चार, ये क्या है? ये इसका ए समुच्चय का सदस्य है, ना कि ये इसका उप समुच्चय है, क्योंकि ये इसके अंदर एक अवयव की तरह काम कर रहा है। दूसरा दे रखा है आपको थ्री कॉमा फोर और इन्होंने कोष्टक लगा रखा है और हम जान चुके हैं कि ये क्या है, अब एक अवयव है। तो अवयव है और इन्होंने एप्सिलॉन का साइन लगाया है और कहा है कि क्या ये ए समुच्चय का सदस्य है, क्योंकि ये बताता है हमें कि ये इसका सदस्य है कि नहीं है। तो हाँ, ये इसका सदस्य है क्योंकि ये एक अवयव है, तो यह कथन सही है और इसमें हमें कारण नहीं देना है। तीसरा पार्ट है, यहाँ पर इन्होंने ये पूरा अवयव उठाया है क्योंकि ये पूरा हमारा सिर्फ और सिर्फ एक अवयव है। अवयव के बाद लिखने के बाद उन्होंने उस अवयव को इस मंझले कोष्टक के अंदर बंद कर दिया है। तो अब एक ये क्या बन गया है, एक समुच्चय बन गया है। तो क्या अब ये समुच्चय ए का उप समुच्चय है? तो बिल्कुल देख सकते हैं कि यहाँ पर एक अवयव था, उसको हमने कोष्टक में लिखा, वो एक समुच्चय बन गया और ये ए का उप समुच्चय है। तो यह कथन आपका सही है। फोर्थ पार्ट आपको दे रखा है, क्या एक ए का सदस्य है? तो एक क्या है, एक अवयव है यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर इन्होंने ये एप्सिलॉन का साइन लगाया है, मतलब कि क्या एक ए का सदस्य है। तो सदस्य कौन होता है, जो अवयव होता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा ए समुच्चय दे रखा था उसमें वन जो है वो इसका एक अवयव है, तो वन अवयव है तो ये इसका क्या है, सदस्य भी है ए का, तो यह कथन आपका सही है। फिफ्थ पार्ट दे रखा है कि वन क्या उप समुच्चय है ए का, तो ये गलत है, यह कथन सही नहीं है, क्योंकि अभी तो हमने बताया कि वन क्या है, एक अवयव है और अवयव क्या है, इसका एक सदस्य कहला रहा है ए का, तो ये समुच्चय तो है नहीं अपने आप में ही खुद। अगर यहाँ पर हम मंझला कोष्टक लगा दें तो ठीक है, ये एक समुच्चय बन जाएगा और ये फिर इसका उपसमुच्चय कहलाएगा। तो यहाँ पर ये कथन सही नहीं है, चूंकि वन जो है वो सदस्य है ए का या ए समुच्चय का अवयव है, इसलिए यहाँ पर प्रतीक ये होना चाहिए था, ना कि ये वाला। नेक्स्ट पार्ट दे रखा है इन्होंने वन टू फाइव ये अवयव दे रखे हैं और उन्होंने कोष्टक लगाया तो ये एक समुच्चय बन गया है। क्या वन टू फाइव ये अवयव इसमें आ रहे थे, तो एक दो पाँच ये इसमें आ रहे थे, तो ये इसका क्या है, उपसमुच्चय कहलाएगा। तो यह कथन आपका सही है। इसके बाद इन्होंने यही सेम क्वेश्चन लिखा है, बस प्रतीक बदल दिया है। यहाँ पर इन्होंने संबंधित एप्सिलॉन का साइन लगाया है, मीन्स क्या ये इसका एक सदस्य है, तो ये इसका सदस्य नहीं है क्योंकि इन्होंने ये मंझला कोष्टक लगा दिया। अगर ये ना लगा होता तब ये प्रतीक इसके लिए बिल्कुल सही होता, तो यह कथन सही नहीं है। चूंकि हमने यहाँ पे लिख दिया है कि ये जब मंझले कोष्टक के अंदर ये अवयव लिखे हैं जो कि आपके दिए गए ए समुच्चय में थे, तो उनसे मिलकर जो समुच्चय बनेगा वो उप समुच्चय कहलाएगा, जिसके लिए हम ये प्रतीक प्रयोग करेंगे, ना कि ये वाला।
नेक्स्ट पार्ट है, समुच्चय लिख रखा है इन्होंने एक दो तीन, क्या ये इसका ए का उपसमुच्चय है? तो आप ये देखेंगे कि एक दो तीन आपको नज़र आ रहा है आपके समुच्चय में, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक दो तीन आपको नज़र आ रहा है, मगर आपने ये देखा नहीं कि ये तीन जो था वो एक अवयव था किसके साथ मिलाकर, चार के साथ मिलाकर, तीन चार ये दोनों मिलाकर, और जब हमने कोष्टक लगाया तो ये पूरा एक अवयव बन गया था। क्या यहाँ पर, तो यहाँ पर इन्होंने चार तो लिखा नहीं, ना कि हम खाली तीन को हम वहाँ से उठाएँ उस ब्रैकेट के अंदर से और एक दो के साथ अवयव के साथ मिलाकर समुच्चय बना दें, तो ये बिल्कुल कथन सही नहीं है। तो यह कथन सही नहीं है चूंकि तीन जो है वो ए का सदस्य नहीं है, खाली अकेले सदस्य नहीं है, वैसे तो है। यहाँ पर अगर ये इन्होंने ऐसे लिख दिया होता तीन कॉमा चार, तो बिल्कुल ये इसका सदस्य था, ठीक है, ये हम एप्सिलॉन का साइन लगा सकते थे, ये सही था, मगर इन्होंने चार नहीं लिया और उसके बाद इन्होंने जो कोष्टक लगा हुआ था वो भी नहीं लगाया, तो ये कथन आपका सही नहीं है। नेक्स्ट पार्ट आपको दे रखा है कि एक रिक्त समुच्चय है, क्या ये ए से संबंधित है या ए का अवयव है? तो मैंने आपको बताया था कि जो बाकी सारे हमारे अवयव होते हैं उनके लिए और जो रिक्त समुच्चय होता है उसके लिए जस्ट हम अपोजिट वर्क करते हैं। मीन्स अगर कोई अवयव हमने उठाया, अगर रिक्त समुच्चय नहीं उसके अलावा कोई हमने अवयव उठाया तो वो उसको जब तक हम ब्रैकेट में नहीं लिखेंगे तब तक वो उपसमुच्चय नहीं कहलाता, और अगर खाली उसको अवयव को उठा के लिख दिया तो वो संबंधित होता है समुच्चय से। मगर रिक्त समुच्चय में क्या होता है कि ये अपने आप में एक समुच्चय कहलाता है, इसमें हमें ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं है। सपोज अगर आपने इसमें ये ब्रैकेट लगा दिया तो अब ये रिक्त समुच्चय नहीं कहला रहा है, इसको रिक्त समुच्चय नहीं कहेंगे। जबकि बाकी सारे अवयव में अगर हम ब्रैकेट ना लगाएँ तो उसको हम समुच्चय ही नहीं कहते हैं, मगर यहाँ पर इस फाई के साइड में हम अगर दोनों तरफ ब्रैकेट लगा देंगे तो ये समुच्चय नहीं कहलाता। तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि ये इसका एक सदस्य है, नहीं ये इसका एक उपसमुच्चय है। तो यहाँ पे हमने लिखा है यह कथन सही नहीं है चूंकि रिक्त समुच्चय ए का उपसमुच्चय है, क्योंकि रिक्त समुच्चय सभी समुच्चयों का उपसमुच्चय जरूर होता है। नेक्स्ट पार्ट आपको दे रखा है कि फाई मतलब ये जो रिक्त समुच्चय है क्या ये ए का उपसमुच्चय है? तो बिल्कुल यह कथन सही है। अभी जस्ट इसके पहले वाले में हमने अच्छे से इसको डिस्कस किया है। लास्ट पार्ट आपको दे रखा है, इन्होंने इस रिक्त समुच्चय के इधर उधर कोष्टक लगा दिए और कहा है कि क्या अब बताइए ये इसका उपसमुच्चय है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि यह कथन बिल्कुल सही नहीं होगा क्योंकि यह इसका उपसमुच्चय नहीं, क्योंकि आप अपने आप में ही ये समुच्चय नहीं रहा क्योंकि ये कोष्टक लग गया है। तो यहाँ पर हमने लिखा है इसका कारण, चूंकि ये रिक्त समुच्चय ए का उपसमुच्चय है, मीन्स जब तक कोष्टक नहीं लगाए तब ये रिक्त समुच्चय है, जब समुच्चय ही नहीं है तो उपसमुच्चय कभी नहीं कहलाएगा। तो यहाँ पर ये समुच्चय है तो ये इसका उपसमुच्चय कहला रहा है, मगर यहाँ पर अब ये समुच्चय के रूप में नहीं रहा तो ये इसका उपसमुच्चय नहीं कहलाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर हमें दे रखा है, निम्नलिखित समुच्चयों के सभी उप समुच्चय लिखिए। तो उप समुच्चयों की संख्या अगर हमें लिखनी है, पहले तो हम ये पता कर लें कि उप समुच्चयों की संख्या कितनी है, ताकि हम कंफ्यूज ना होने पाएँ कि अगर हमने सारे उपसमुच्चय लिख दिए हैं तो कोई उपसमुच्चय ऐसा ना हो कि हमसे छूट जाए। तो हमें पता होना चाहिए कि उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होगी। इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, उपसमुच्चयों की संख्या निकालने के लिए आपको दो के ऊपर एन लिखना है घात के रूप में, और ये एन क्या है, अवयवों की संख्या बताता है हमें। यहाँ पर एन क्या बताता था, अवयवों की संख्या कितनी है। तो फॉर्मूला ये है आपका दो की घात एन। तो देख रहे हैं कि जो पहला वाला पार्ट हमें दे रखा है, इसमें इसके अंदर केवल एक ही अवयव दे रखा है ए। तो यहाँ पर एन की जगह हमने एक लिख लिया है, ए नहीं लिखना है, ध्यान रखिएगा। अवयवों की संख्या कितनी है ये बतानी है। मीन्स अगर कॉमा करके दो तीन और अवयव लिखे होते, तो अगर दो अवयव लिखे होते तो इसके ऊपर घात एन की जगह पर हम क्या लिखते, दो लिख देते। तो यहाँ पर दो की घात हमने एक लिख दी है और दो की घात एक दो ही होती है। तो यहाँ पर इसके दो उपसमुच्चय बनेंगे। अच्छा, तो उपसमुच्चय हम कैसे कैसे लिख सकते हैं, मैंने आपको बताया था इंट्रो में कि प्रत्येक समुच्चय अपने आप का ही उपसमुच्चय जरूर होता है और रिक्त समुच्चय भी प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। तो यहाँ पर उपसमुच्चय कौन-कौन से होंगे, पहला तो एक रिक्त समुच्चय होगा जो कि प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है और ये समुच्चय स्वयं अपने आप का भी एक उपसमुच्चय कहलाएगा। तो इस तरह से आपके ये दो उपसमुच्चय बन गए। सेकेंड पार्ट आपको दे रखा है ए कॉमा बी, ये अवयव दे रखा है इस समुच्चय में, तो उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होगी, वही हमारा सूत्र है दो की घात एन। अब यहाँ पर एन की जगह दो रखेंगे क्योंकि एक और दो यहाँ पर अवयव दो हैं, तो दो की घात दो लिखा, दो की घात दो खोलेंगे आप, दो गुणे दो तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब उपसमुच्चय कौन कौन से, तो सबसे पहले क्योंकि हमें चार बताने हैं, तो रिक्त समुच्चय सबसे पहले आएगा क्योंकि रिक्त समुच्चय सभी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। फिर प्रत्येक अवयव स्वयं का भी उपसमुच्चय होता है, तो पहले ए अवयव लिखा और आपको कोष्टक में लिखना है क्योंकि हम यहाँ पर उपसमुच्चय बता रहे हैं। उपसमुच्चय होने के लिए उसको स्वयं एक समुच्चय होना पड़ेगा, तो कोष्टक के अंदर ही लिखना है। ये गलती मत करिएगा कि यहाँ पर फाई है, ये रिक्त समुच्चय जो कि ब्रैकेट में नहीं है और ये कोष्टक में क्यों नहीं है, फिर भी हम इसको समुच्चय करें, इसके लिए कारण मैंने आपको इंट्रो वाले वीडियो में बता रखा है, या यहाँ पर अभी हमने क्वेश्चन नंबर तीन में भी इसको अच्छे से डिस्कस किया है। यहाँ पर अगर ए लिख दिया सिर्फ और ये कोष्टक नहीं लगाया तो ये समुच्चय नहीं कहलाएगा, ये एक अवयव हो जाएगा, तो ये अपने आप में समुच्चय नहीं रहेगा, तो इसको हम फिर उपसमुच्चय भी नहीं कह पाएंगे। तो यहाँ पर आपको इसमें ब्रैकेट लगाना है, ब्रैकेट लगा के अवयव लिख दिया, फिर ये दूसरा अवयव भी ब्रैकेट लगा के लिख दिया, देन उसके बाद जो दोनों अवयव बचे हैं उनको भी लेकर एक समुच्चय हम लिख सकते हैं।
थर्ड पार्ट आपको दे रखा है, अवयव यहाँ पर तीन है, उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होगी, दो की घात एन, एन की जगह हमें तीन रखना है, तो दो दूनी चार दूनी आठ, आठ उपसमुच्चय हमें यहाँ पर इसमें ढूंढने हैं। तो सबसे पहले तो हमने रिक्त समुच्चय लिख लिया, फिर प्रत्येक अवयव से एक समुच्चय बनेगा जो कि इसका उपसमुच्चय होगा, तो हमने एक लिखा, फिर दो से हमने एक समुच्चय बनाया, फिर तीन से हमने एक समुच्चय बनाया, फिर वन और टू को लेकर हमने बनाया, फिर इसी तरह से टू थ्री को लेकर हमने एक समुच्चय बना लिया, फिर थ्री और वन को भी लेकर हमने एक उपसमुच्चय बना लिया, और फिर ये पूरा का पूरा समुच्चय अपना खुद का भी क्या होगा, उपसमुच्चय होगा, तो तीनों को भी हमने एक साथ यहाँ पर लिख लिया है। फोर्थ पार्ट आपको दे रखा है, पाई लिखा हुआ है और कह रहे हैं इसका समुच्चय, उपसमुच्चय बताइए। तो आप देख सकते हैं कि इस अवयव में रिक्त समुच्चय में क्या होता है, एक भी अवयव नहीं होते, तो दो की घात अगर n लिखें और n में क्या है, अवयवों की संख्या एक भी यहाँ पर रिक्त समुच्चय में एक भी अवयव नहीं होता है तभी वो रिक्त होता है। तो यहाँ पर n की जगह हम जीरो लिखेंगे और दो की घात जीरो मीन्स किसी भी चीज़ की घात जीरो अगर हो गई तो उसका मान वन होता है। ये आपने पहले भी पढ़ा होगा कि चाहे x ही लिखा हो, इसके ऊपर घात जीरो लगाई तो वो वन हो गया, तो यहाँ पर वन आएगा, मतलब एक ही उपसमुच्चय होगा, उपसमुच्चयों की संख्या यहाँ पर एक है। तो मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक समुच्चय स्वयं का भी एक उपसमुच्चय होता है, तो रिक्त समुच्चय स्वयं का ही एक उपसमुच्चय है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको दे रखा है पी ए के कितने अवयव हैं यदि ए बराबर क्या है, फाई है, जिसे हम रिक्त समुच्चय कहते हैं। मतलब ए एक ऐसा समुच्चय है जो कि रिक्त समुच्चय है, उसमें कोई अवयव ही नहीं है। तो जब कोई अवयव नहीं है तो n की जगह हम क्या लिखते हैं, जीरो लिखते हैं। तो यहाँ हमने लिख लिया कि ए क्या है, एक रिक्त समुच्चय है, और रिक्त समुच्चय है तो उसमें उसमें अवयवों की संख्या क्या है, जीरो है। तो हमने वही सूत्र दो की घात n लिखा है उपसमुच्चयों की संख्या निकालने के लिए, जहाँ पर हम n को क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। तो हमने यहाँ पर जीरो लिख लिया है। ये बताता है उपसमुच्चयों की संख्या कितनी है, पी ए जो लिखा है इन्होंने, बराबर दो की घात जीरो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। कुछ भी लिखें और उसके ऊपर घात अगर हमने जीरो लगाई है तो उसका मान एक होता है। तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वो एक होगा। क्वेश्चन नंबर छः हमें दे रखा है निम्नलिखित को अंतराल रूप में लिखिए। तो इंट्रो में मैंने आपको बताया था, फिर मैं यहाँ पर एक बार एक्सप्लेन कर दूंगी कि जब भी कभी ग्रेटर और लेस देन का निशान लगा होगा तो उसके लिए हम हमेशा ये छोटा वाला ब्रैकेट हम लगाएंगे, छोटा वाला कोष्टक। और अगर इसी के नीचे ये निशान लग गया इक्वल का, मतलब greater than and equal and less than and equal, ये साइन लग गया, मीन्स इन दोनों के नीचे अगर हमने ये बराबर का निशान भी लगा दिया तब इनके लिए हम ये जो आपका बड़ा ब्रैकेट होता है उसको लगाते हैं।
तो इसी तरह से आपको एक निर्माण रूप में दे रखा होगा समुच्चय, जिसे हमें अंतराल रूप में लिखना होगा। तो यहाँ पर x जहाँ पर क्या है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, जिसमें x माइनस चार से बड़ा है और छः से छोटा और बराबर भी है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि माइनस चार की तरफ जो निशान है उसमें यहाँ पर बराबर का निशान नहीं है। जब माइनस चार लिखेंगे तो उसकी तरफ हम ये छोटा वाला ब्रैकेट लगा रहे हैं, फिर कॉमा लगाकर हमें छः लिखना है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, इसकी सीमा छः दे रखी है, बट यहाँ पर बराबर का निशान भी है, तो यहाँ पर हम ये बड़ा वाला ब्रैकेट इस्तेमाल करेंगे। इसी को कहते हैं अंतराल रूप में लिखना। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। दूसरा पार्ट दे रखा है x जहाँ पर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, सीमा दे रखी है माइनस बारह से बड़ा है और माइनस दस से छोटा है। तो यहाँ पर दोनों तरफ आप देख रहे होंगे कि बराबर का निशान नीचे नहीं लगा हुआ है, तो इन दोनों में हम छोटा ब्रैकेट लगाएंगे। तो हमने माइनस बारह कॉमा माइनस दस लिखा और दोनों की तरफ हमने छोटे ब्रैकेट लगा दिए। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा कि छः यहाँ पर लिखा है तो ऐसा ना करिएगा कि सोचिएगा कि इन दोनों में यहाँ पर एक जगह छोटा ब्रैकेट और बड़ा ब्रैकेट लगाना है, तो गलती से ये मत कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि ये गलती तो नहीं हो सकती कि यहाँ पर माइनस चार की तरफ ये निशान नहीं लगा तो यहाँ पर ये छोटा ब्रैकेट ही लगेगा और यहाँ पर बराबर का निशान है छः की तरफ तो यहाँ पर पूरा बड़ा वाला ब्रैकेट लगेगा। थर्ड पार्ट आपको दे रखा है x जहाँ पर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है और x की सीमा क्या है कि ये greater than and equal to है जीरो के और लेस देन है सेवन, मतलब सात से छोटा है और जीरो के बराबर भी है और जीरो से बड़ा भी है। तो यहाँ पर ग्रेटर और यहाँ पर बराबर का साइन भी लगा हुआ है, तो जीरो की तरफ हम कौन सा निशान लगाएंगे, ये बड़ा वाला। तो यहाँ पे जीरो और यहाँ पर जब सात लिखा तो इसकी तरफ क्या है, बराबर का निशान नहीं है, तो इसको हमने छोटा ब्रैकेट से दिखा दिया। तो ये इसका आंसर है। फोर्थ पार्ट आपको दे रखा है x जहाँ पर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है। अच्छा, जब भी अंतराल रूप में आपको लिखना होगा या आपको अंतराल रूप में लिखा हुआ है और आपको निर्माण विधि में लिखना है, क्योंकि इसके जस्ट क्वेश्चन इसके बाद जो है वो निर्माण रूप में हमें लिखना है अंतरालों को, तो हमेशा जब भी आप x लेंगे या आप कोई भी और चर राशि ले सकते हैं, जैसे कि y, z, a, b, c कुछ भी ले सकते हैं, तो आप उसको संबंधित किससे दिखाइएगा कि किस चीज़ का समुच्चयों का सेट है ये, ये वास्तविक संख्याओं के समुच्चय का सेट है, क्योंकि इसमें आपके सभी नंबर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमें इतना ध्यान नहीं देना होता है कि यहाँ पर कौन से नंबर है, क्योंकि वास्तविक संख्याओं में सभी संख्याएं आपकी आ जाती हैं। तो यहाँ पर दे रखा है कि ग्रेटर देन इक्वल टू है, थ्री से बड़ा है और बराबर भी है, और x चार से छोटा और बराबर भी है, तो दोनों तरफ बराबर के निशान भी है साथ में, दोनों तरफ हम क्या करेंगे, बड़ा ब्रैकेट लगा देंगे। तो इस तरह से इसका आंसर लिखना है आपको।
सेवेंथ पार्ट है, निम्नलिखित अंतरालों को निर्माण रूप में लिखना है। अभी आपको ये निर्माण रूप में लिखा हुआ था, आपने अंतराल में लिखा, अब आपको अंतराल में दे रखा है और निर्माण रूप में लिखना है। तो मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि आप कोई भी चर ले लीजिएगा और उसको संबंधित या किस चीज़ का समुच्चय बताएंगे कि वो क्या है, वो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है या संबंधित है। तो यहाँ पर निर्माण रूप हमने लिखा, निर्माण रूप लिख रहे हैं तो आपको मैंने बताया कि जब भी हम समुच्चय को लिखते हैं निर्माण रूप या रोस्टर रूप में, तो हमेशा हम क्या करते हैं, ये मंझला वाला कोष्टक ज़रूर लगाते हैं क्योंकि इसके बगैर ये समुच्चय नहीं कहलाएगा। तो हमने लिखा x, ये आपका कोलन का साइन था जो बताता था जहाँ पर x क्या है, वास्तविक संख्याओं से संबंधित है, और देख रहे हैं कि दोनों तरफ ही क्या है, आपका छोटा ब्रैकेट लगा हुआ है। इसका क्या मतलब है कि जो x हमने चर ले रखा है वो कहाँ से कहाँ तक है सीमा, क्योंकि ये छोटा ब्रैकेट लगा रखा है तो हम नीचे बराबर का निशान नहीं लगाएंगे, इधर माइनस तीन लिखेंगे और यहाँ पर जीरो और यहाँ पर ऐसे बना देंगे। तो दोनों तरफ ये साइड इस तरह से हम लिखेंगे। दूसरा पार्ट है इसका, दोनों तरफ आपके बड़े ब्रैकेट लगे हुए हैं, तो निर्माण रूप में वही हम सेम लिख रहे हैं कि x जहाँ पर वास्तविक संख्याओं से संबंधित है और दोनों तरफ ब्रैकेट लगा है तो हम बड़ा भी इसके दिखाएंगे x के और बराबर भी दिखाएंगे, और 12 से छोटा और बराबर दोनों दिखा रहे हैं यहाँ पर। थर्ड पार्ट आपको दे रखा है, इधर इन्होंने छोटा ब्रैकेट लगाया है, इधर बड़ा ब्रैकेट लगाया है, तो x क्या होगा, x यहाँ पर 6 से बड़ा होगा मगर बराबर नहीं होगा क्योंकि यहाँ छोटा ब्रैकेट लगा है, और यहाँ पर ये 12 से छोटा और 12 के बराबर भी होगा क्योंकि यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट लगा हुआ है। तो इसका आंसर आपको इस तरह से लिखना है। फोर्थ पार्ट इसका दे रखा है, यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट लगाया है, यहाँ पर छोटा ब्रैकेट लगाया है, तो हमने दिखाया है कि x जहाँ पर वास्तविक संख्याओं से संबंधित समुच्चय से है, और तो x क्या है, यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट लगा हुआ है माइनस ट्वेंटी थ्री की तरफ, तो यहाँ पर हमने ग्रेटर देन और इक्वल का साइन भी लगाया है। यहाँ पर छोटा ब्रैकेट है तो हमने सिर्फ यहाँ पर लेस देन का निशान लगाया है और बराबर का निशान नहीं लगाया है। और ध्यान रखिएगा आपको इसको कोष्टक के अंदर ज़रूर लिखना है जब आप निर्माण रूप में इसे लिख रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर एट दे रखा है आपको, निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए आप कौन सा सार्वत्रिक समुच्चय प्रस्तावित करेंगे। तो आपको एक कथन दे रखा है या समुच्चय बता रखा है, समझ सकते हैं कि कथन के रूप में एक समुच्चय बोला है उन्होंने, और कह रहे हैं कि इसके लिए एक सार्वत्रिक समुच्चय बताइए। सार्वत्रिक मतलब यूनिवर्सल, तो यहाँ पर समकोण त्रिभुज का समुच्चय, तो यहाँ पर इन्होंने सिर्फ समकोण त्रिभुज का समुच्चय है। अच्छा, ये समकोण त्रिभुज का समुच्चय है तो त्रिभुज का ही समुच्चय ना, तो जितने भी त्रिभुज के समुच्चय होंगे उनमें आपके समद्विबाहु, समबाहु, विषमबाहु, समकोण सारे ही समुच्चय आ जाते हैं। तो इसके लिए सार्वत्रिक समुच्चय क्या कहलाएगा, तो हम यहाँ पर लिख देंगे और एक दूसरा पार्ट भी इसी में दे रखा है कि समद्विबाहु त्रिभुज। तो इन दोनों के लिए आपका एक सार्वत्रिक समुच्चय क्या होगा, इन समुच्चयों का सार्वत्रिक समुच्चय होगा। हमने समुच्चय के अंदर लिखा है समतल में स्थित त्रिभुज। तो हमने यहाँ पर अगर समुच्चय नहीं लिखा है, अगर आपको लिखना है कि समतल में स्थित त्रिभुजों का समुच्चय, तब आप ये कोष्टक मत लगाइएगा। और अगर आपको यहाँ पे समुच्चय नहीं लिखना है कि त्रिभुजों का समुच्चय, आपको सिर्फ इतना लिखना है, तो आप इस समुच्चय को कोष्टक के अंदर बंद करके दिखाएंगे, तब ये एक जाकर समुच्चय बनेगा। तो इस तरह से इसका आप सार्वत्रिक, सपोज अगर आपको कह देता है कि उस वृत्त का समुच्चय बताइए जिसकी त्रिज्या एक इकाई है, तब आप लिखेंगे समतल में स्थित वृत्त का समुच्चय, क्योंकि जब हमने बताया कि वृत्त का समुच्चय है तो उसमें सभी त्रिज्याओं वाले समुच्चय आ जाएंगे, जो कि क्या होगा, दिए गए समुच्चय का सार्वत्रिक समुच्चय कहलाएगा। I hope आपको सभी कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आए हों। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching my video.